मित्रों, भारत के संसदिय लोक तंत्र का एक काला ध्याय आज से ठिक पचास वर्श पूर्व। आज के दिन ही देर रात्री में हुआ था जब कॉंग्रेस के ततकालिन सरकार ने भारत के संविधान का गला घोंडते हुए लोक तंत्र को पूरी तरह समाप्त करने की साजी स्रची थी 25 जून 1975 रात के अंधेरे में स्रीमती इंद्रा गांधी जी के नित्रुत्व में कॉंग्रेस की सरकार ने कैसे भारत के लोक तंत्र को नस्ट करने का प्रियास किया था उस समय के सभी विपक्सी दलों की नेताओं को उसमें से तल बहरी बाचपेई जी से मोरार जी देसाई जी से जैप्रकास नाराण जी से लाल किष्णा डवानी जी और विपक्स के सभी नेताओं को बंद करके लोक तंत्र के गले को पूरी तरह घोटने का प्रियास किया था आज जब पचास वर्ष के उपरांद हम इमर्जन्सी की उन यादों को स्मन करते हैं तो स्वाभाई क्रूप से कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे लेकिन उसका चरित्र उसके हाव वहाव आज भी वही है जो 1975 में एक बरबर चेहरा उस समय में कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिला था कैसे उन्होंने समिधान की मूल आत्मा कही जाने वाली प्रियंबल में संसोधन करके उसकी आत्मा को नश्ट करने का प्रियास किया था कैसे कॉंग्रेस ने उस समय देश के नागरिकों के मौली क अधिकारों को पूरी तरह प्रतिवंदित कर दिया था कैसे नयायले के अधिकारों को कॉंग्रेस पार्टी ने उस समय में बंधग बना के रख दिया था और आज भी कॉंग्रेस पार्टी में बले ही नेत्र तो बदला हो लेकिन उसका चेहरा बदला हो लेकिन चरित्र तो उसका आज भी वही है यह लोग तंद्र की दुहाई देते हैं लेकिन भारत के बाहर जाकर के भारत के लोग तंद्र को कड़गरे में खड़ा करते हैं भारत की चुनाओ परणाली पर प्रस्ण चिन्द खड़ा करते हैं भारत के बाहर जाकर के भारत को और इसके लोग तंद्र को कोस्ते हैं भारत के अंदर पर हर चुनाओं की प्रक्रिया में बाधा पैदा करके EBM पर अपने अकर्मनेता का दोस्त थोपने का प्रियास करते हैं एक तरफ कॉंग्रेस का यत्ताना साही पूर्ण रवया जिसने आज से नहीं या 1975 में ही नहीं आजादी के ततकाल बाद समिधान अंगिकार करने के मातर दो वर्स के अंदर ही देश के समिधान में संसोधन करके धरा तिन सो सत्तर को उसमें जवरन डाल करके देश के अंदर देश की एखंड़ता को चुनोती देने वाली धारा 370 को डालने का प्रियास किया था इसके उपनांते भी समय समय पर कभी मीडिया पर को प्रतिबंदित करके कभी अन्य तरीके से प्रत्यक्स और प्रत्यक्स रूप से लोग लग दोग तंद्र के सभी अस्थम्बों को कमजोर करने का प्रियास किया था 1975 पचीश जनवरी 1975 उसकी प्राकाश्टा के रूप में इस देश ने और दुनिया ने देखा था 1975 की मरजंसी की घटना की 50 वर्स पूरे हो रहे हैं 1975 में देश के लोग तंद्र को बचाने के लिए समिधान को फिर से बहाल करने के लिए नागरी कधिकारों की रक्सा करने के लिए जिन लोगों ने जेल की यात्माओं को सहा था जिन लोगों ने उस काल घंड में लोग तंद्र के लिए अपना सर्वस्तु नेच्छावर करने का कारिक गया था हमें आश्रे होता है कि उनकी वर्तमान पीड़ी उसी कॉंग्रेस की गोद में बैठ करके देश को फिर से कॉंग्रेस की ताना साही और लोकतंत्र विरोधी समिधान विरोधी पंग दायरे की और धकेलने का कुछित प्रियास कर रही है कॉंग्रेस आज भी उसी रास्ते पर चल रही है और उसी का पेड़ा में जहां भी कॉंग्रेस नित्रत्व की सरकारे हैं उनका रवया उनके कारेपणाली उनके द्वारा के जाने वाले किर्टे इस बात के उधारन प्रस्तुत करते हैं उनके जो सहयोगी है बंगाल में टी एमसी है केरल के उनके सहयोगी है या तमिल लाड़ो के उनके सहयोगी है या कॉंग्रेस नित्रत्व की सरकारें जहां कारे कर रही है उनकी कारेपणाली को आप देखे जो लोग जनता को गुमरहा करके सम्विधान के नाम पर संसत की कारवाई को बाधित करने का प्रियास कर रहे हैं वे लोग कभी अपने गिरेवान में भी जहांके देखें क्या उन्होंने सही माईने में सम्विधान का पालन किया था क्या यह सच नहीं कि देश की संसत में कॉंग्रेस के एक वरिष्ट नेदा ने वहाँ पर जिस प्रकार का आचन किया था एक बिल को संसत के फ्लोर पर ही किस तरीके से अप्मानित करने का काम किया था एक आच किसी चुपा हुआ है या अन्यनेक ऐसे किरते जिसने लोकतंत्र को कमजोर किया है और लगातार देश के लोकतंत्र को कमजोर कर रही है यह सभी कॉंग्रेस के वे किरते हैं जिसके लिए कॉंग्रेस को यह देश कभी माफ नहीं करेगा कॉंग्रेस पार्टी को और कॉंग्रेस की स्पाना साही में प्रत्यक्स और प्रत्यक्स रूप से सहभागी बने उन सभी राजनितिक दलों को भी जिनोंने जिनका उदै ही देश के अंदर कॉंग्रेस के खिलाब लोकतंत्र को बचाने के लिए हुआ था आज वे कॉंग्रेस की गोदी में बैठ करके जिस तरीके का अचन कर रहे हैं यह देश और इस देश की जनता उसे किसी भी स्थिति में स्विकार नहीं करेगी कॉंग्रेस को और कॉंग्रेस के इन सभी सहयोग्यों को जिनोंने लोकतंत्र को कमजोर किया है सम्विधान के प्रावधानों को समय समय पर मानने से इनकार किया है इसके लिए आज इमर्जंसी की पचास वर्स पूरे होने पर इन्हें देश की जंता से माफी मांगनी चाहिए अपने स्कृति के लिए और अपने न केवल चेहरे को बलकि चरित्र को देश के लोकतंत्र के अनुरूप ले जाने के लिए अपने आपको तयार करना चाहिए अपने स्कृति करना चाहिए